सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप व्हाट्सएप पर किसी को कॉल करते हैं, ऑडियो कॉल या वीडियो कॉल करते हैं, तो आपको यहाँ पर जो है कनेक्टिंग दिखाता है। आपकी ऑडियो या वीडियो कॉल जो है कनेक्टिंग सिर्फ दिखाता है, आपकी जो है कॉल प्रॉपर नहीं हो पाती है, सिर्फ आपको यहाँ पर कनेक्टिंग दिखाता रहता है, कनेक्ट नहीं हो पाती आपकी कॉल, सिर्फ कनेक्टिंग का ही यहाँ पर शो आपको करता रहता है। तो आज की वीडियो आपके लिए यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ इसका सोल्यूशन, जिससे आप प्रॉपर कॉल कर पाएंगे। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको जो अपने व्हाट्सएप पर आना है। व्हाट्सएप में आने के बाद आपको थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है, सेटिंग में आना है और यहाँ पर जो है चैट्स वगैरह आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर नीचे चैट बैकअप है, तो आपको यहाँ पर चैट बैकअप पर क्लिक करके इसका बैकअप ले लेना है। देख सकते हैं यहाँ बैकअप का ऑप्शन है, तो यहाँ से इसका बैकअप ले लीजिए। जैसे आप इसका बैकअप ले लेंगे देन उसके बाद आपको करना क्या है, आपको मोबाइल अपनी सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर सर्च बार है, सर्च बार में आप जो है अपने व्हाट्सएप को सर्च कर सकते हैं। व्हाट्सएप को सर्च करते हैं, यहाँ से व्हाट्सएप आ चुका है। यहाँ पर इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है स्टोरेज, नीचे आपको clear data, direct clear data पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा इसका कर दीजिए। बैकअप इसलिए लिया हमने क्योंकि हम जैसे क्लियर ऑल डेटा करते हैं तो हमारी जो चैट्स वगैरह सब डिलीट हो जाती है, तो आप जो है यहाँ पर बैकअप ज़रूर ले लीजिएगा। तो उसके बाद डायरेक्टली आपको करना क्या है, उसके बाद एक और काम कर सकते हैं आप, जो भी यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ हम आपको बता रहा हूँ जिनसे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, आपको सभी को अप्लाई कर लेना है। यहाँ पर व्हाट्सएप को सर्च कर लेना है। आने के बाद व्हाट्सअप आ चुका है, व्हाट्सअप को यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है। देख सकते हैं मैंने अप टू डेट करके रखा हुआ है। अगर आप अपने अपने अपडेट नहीं किया होगा तो मे बी टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम आ सकती है, तो मेक श्योर आप अपने व्हाट्सअप को जो है यहाँ से अपडेट कर लें। देन उसके बाद यहाँ से अपडेट अगर आपने कर लिया है तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, तो आपको क्या करना है, फिर से आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली ऐप इन्फो पर आ जाना है, वहीं पर ऐप्स, मैनेज ऐप्स, और यहाँ पर व्हाट्सएप को सर्च कर लेना है। अगर आप यहाँ से नहीं आना चाहते तो डायरेक्टली भी मैं आपको बता सकता हूँ कैसे आप आ सकते हैं। लॉन्ग प्रेस करिएगा अपने व्हाट्सएप पर, यहाँ पर ऐप इन्फो देखने को मिल रहा है, ऐप इन्फो पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप ऐप इन्फो पर क्लिक करेंगे तो आप उसी पेज पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज, आप यहाँ पर क्लिक करिए। आपके यहाँ पर जो है दोनों बंद होंगे, इनको अनेबल कर लीजिए और ओके कर दीजिए। इनको यहाँ पर ये काम आपको कर लेना होगा। देन उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपके मोबाइल में एक ऑप्शन देखने को मिलता है आपको, जिसको हम बोलते हैं एयरप्लेन मोड, जिसको हम फ्लाइट मोड भी बोलते हैं। यहाँ पर उस पर क्लिक कर लेना है आपको। देख सकते हैं मैंने अपना एयरप्लेन मोड जो है ऑन कर दिया है, फ्लाइट मोड, और यहाँ पर मेरे नेटवर्क्स वगैरह चले गए हैं। अब मैं यहाँ पर दस सेकंड के बाद इसको बंद करता हूँ तो यहाँ मेरे नेटवर्क्स वगैरह जो है रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और अगर आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो आपको ये काम ज़रूर से कर लेना होगा। इतना काम करने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो उसके बाद क्या करना मैं आपको बता देता हूँ।
एक काम आप कर सकते हैं, यहाँ पर जो है आपको रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। आपको जो है अपने प्ले स्टोर में आना होगा। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको व्हाट्सअप सर्च करके यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डेवलपर कॉन्टैक्ट। देख सकते हैं नीचे डेवलपर कॉन्टैक्ट है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे आपको ईमेल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर ईमेल पर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको जो एक मेल सेंड करनी होगी, देख सकते हैं आपकी मेल आईडी और जो है दोनों की मेल आईडी आ चुकी है व्हाट्सएप की भी। तो यहाँ पर आपको रिपोर्ट क्या सबमिट करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर आपको लिखना है hello WhatsApp team, when I am trying trying to video audio call it show error of connecting, please fix this problem as soon as possible. और ये लिखने के बाद जो है रिपोर्ट आपको ऊपर की तरफ जो है सेंड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एरो के निशान पर क्लिक करके इसको सेंड कर दीजिए इस रिपोर्ट को, या आपकी रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी, आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। और फाइनली एक और काम आप कर सकते हैं, लॉन्ग प्रेस करिएगा अपने व्हाट्सएप पर, ऐप इन्फो पर क्लिक कर लीजिएगा और देन उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप परमिशंस देखने को मिल रही है। ऐप परमिशंस जितनी भी परमिशंस होंगी आपको सभी को अनेबल कर लेना है। देख सकते हैं अलाउ, अब यहाँ पर जितनी भी मेरी परमिशंस है सभी मैंने अलाउ करके रखी हुई है, देख सकते हैं आप। तो आपको सभी परमिशंस को अलाउ कर लेना और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यही कुछ काम आपको करना होगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.